नमस्कार दोस्तों, All Hindi Idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने Paytm से कोई भी मोबाइल रिचार्ज किया है और यदि वो फेल हो गया है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको अपना Paytm ओपन करके दिखा देता हूँ और यहाँ पर मैं अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप recharge failed देख सकते हो। यहाँ पर मैंने दो सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज किया है और वो फेल हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि Paytm वॉलेट से मेरा पाँच रुपया इक्यानवे पैसा कटा है और यहाँ पर बैंक अकाउंट से भी मेरा दो सौ तिरानवे पॉइंट ज़ीरो नाइन रुपीज़ यहाँ पर डेबिट हुआ है। यहाँ पर मेरा जो बैंक अकाउंट का जो पैसा और जो भी मेरा पैसा कटा है वो मेरे बैंक अकाउंट से कट चुका है और ये जो पैसा है मुझे दोबारा से अपने Paytm अकाउंट में रिसीव नहीं हुआ। तो इस पेमेंट को आपको रिसीव करने के लिए कैसे आपको Paytm कस्टमर केयर से कांटेक्ट करना होगा वो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूंगा और इस, इस पेमेंट को आपको दोबारा से रिफंड होने में कितना टाइम लगेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि इसी प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे।
उसके बाद में आपको अपने Paytm को ओपन करने के बाद में आपको अपनी पासबुक को ओपन कर लेना है और जो भी आपने ट्रांजैक्शन किया है यहाँ पर फेल वाला जो ट्रांजैक्शन उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर व्यू ऑर्डर डिटेल्स पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको twenty four into seven help का ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप Paytm कस्टमर केयर से चैट, लाइव चैट कर सकते हैं। जैसा कि अभी यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर वेटिंग में है तो थोड़ा सा यहाँ पर मैं इंतज़ार कर लूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर पर्सनल असिस्टेंट है जो Paytm का, वो आपको यहाँ पर चैट करना स्टार्ट कर जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है facing problem with mobile recharge, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। आपको यहाँ पर कोई टाइप वगैरह नहीं करना होगा, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर क्लिक कर, करते जाना है। इस टाइप से आपकी जो भी क्वेरी है जो आप Paytm से यहाँ पर सॉर्ट आउट कर सकते हो। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको कस्टमर केयर से कांटेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो आपका जो भी पैसा डेबिट हुआ आपके अकाउंट से 48 आवर के अंदर आपके बैंक अकाउंट में दोबारा से क्रेडिट हो जाएगा। अगर किसी कारणवश किसी इशू से अगर नहीं हो पाए तो मैक्सिमम इसका थ्री से फाइव वर्किंग डेज का टाइम लगता है बैंक अकाउंट का, यानी मैक्सिमम टाइम लगेगा तो पाँच दिन के अंदर अंदर जो भी आपका पैसा डेबिट हुआ है वो आपके दोबारा से बैंक अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो रिचार्ज वो फेल हो चुका है उस कंडीशन में आपका जो पैसा है वापस आप ही के अकाउंट में। अगर आपने कोई नेक्स्ट रिचार्ज कर लिया है तो आपको घबराने का कोई टेंशन नहीं, क्योंकि हमें ये इस बात का डर होता है कि हमारा रिचार्ज फेल हो गया, कहीं दूसरी बार तो रिचार्ज नहीं हो जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है, आपका पैसा हंड्रेड परसेंट सेफ है। तो इस प्रकार से आप Paytm से कांटेक्ट भी कर सकते हैं और बिना कांटेक्ट के भी ये जो आपका पैसा है आपको सेफली रिफंड हो जाएगा।